हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ आम की बहुत ही मज़ेदार रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। तो आप प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर पूरा देखें और हमारे चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को दबाएं। तो यहाँ मैंने लिया है एक मालदा आम, उसे अच्छी तरह से धोकर उसका छिलका अलग करके मैंने उसके सारे पल्प को बाहर निकाल लिया है। अब मैं इसे मिक्सी के जार में ट्रांसफ़र कर दी हूँ और उसे मैं अब ग्राइंड कर लूँगी। तो यहाँ मैंने आम को अच्छी तरह से ग्राइंड कर लिया है। ये हमारा एक कटोरी आम का पल्प हुआ है, ग्राइंड किया हुआ। जिस कटोरी से मैंने आम का पल्प को नाप कर लिया है उसी से हमें एक कटोरी गेहूं का आटा भी लेना है और एक कटोरी मिल्क भी लेना है। तो यहाँ मैंने ग्राइंड किए हुए आम में डाला है गेहूं का आटा। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ मिल्क। तो मिल्क को हमें धीरे-धीरे ऐड करना है, पूरा एक बार में ही नहीं डालना है, वरना हमारे आटा में गुठली बन जाएंगे। तो इसी तरह हमें धीरे-धीरे अच्छी तरह से हमें इसका बैटर तैयार कर लेना है। तो यहाँ मैं जो आम का मालपुआ बना रही हूँ ये बहुत ही New recipe है और यूनिक भी है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, घर में सभी को बहुत ही पसंद आएगा। जिस तरीके से हम पुआ का बैटर तैयार करते हैं बिल्कुल उसी तरीके से हमें इसका भी बैटर तैयार करना है। तो यहाँ मैंने जिस कटोरी से आम का पल्प को नाप कर लिया था उसी कटोरी से मैं सारे सामग्री को नाप कर ले रही हूँ। तो यहाँ मैंने लिया है एक कटोरी चीनी और एक कटोरी पानी। गैस पर मैंने कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख दिया था। अब मैं इसमें डाल रही हूँ चीनी और पानी, दोनों हमें एक ही बार डालना है। एक पिंच केसर। इसे हमें लगातार चलाते रहना है। हमें इसका एक तार का चाशनी बना लेना है। अब मैं डाल रही हूँ इसमें थोड़ा सा इलायची पाउडर। इलायची डालने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा हो जाएगा। ये बहुत ही आसान तरीके की रेसिपी है, आप इसे बहुत ही आराम से बना सकते हैं। जब घर में कोई गेस्ट आ जाए तो आप इस रेसिपी को ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिए, सभी को बहुत पसंद आएगा। तो बैटर को मैंने आधा घंटा तक रेस्ट होने के लिए रख दिया था। बैटर हमारा रेस्ट हो गया, थोड़ा गाढ़ा है। अब मैं इसमें थोड़ा सा मिल्क और मिला लूँगी और इसे थोड़ा सा पतला इसका बैटर कर लूँगी।
यहाँ मैंने चढ़ाया है लोहे का कढ़ाई और उसमें डाला है रिफाइन ऑयल। इसमें मैं थोड़ा सा बैटर डालकर देख रही हूँ कि हमारा तेल गर्म हुआ है कि नहीं। तो हमारा तेल गर्म हो गया है। यहाँ मैं लो टू मीडियम फ्लेम पर तेल को गर्म की हूँ। एक बार आप जब इस पुआ को पलट देंगे तब फिर हमें इसका medium low low to medium flame कर देना है। हाई फ्लेम पर अगर आप पुआ बनाएंगे तो इसका अंदर कच्चा रह जाएगा और लो टू मीडियम फ्लेम पर जब आप इसे फ्राई करेंगे तो ये अंदर से भी बहुत ही क्रंची होगा और बहुत ही ये टेस्टी रेसिपी है। तो चाशनी भी हमारा बनकर तैयार हो गया है। जब हमारा चाश ये पुआ जब हम छान कर चाशनी में डालेंगे तो हमारा चाशनी हल्का गर्म रहना चाहिए, ठंडा बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। तो हमारा आम का पुआ बनकर तैयार हो गया है। तो आप लोग भी ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करिए और हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हमारे पुआ का आनंद लें। धन्यवाद।